प्रदेश विधानसभा में देहरा और जोगिंदर नगर विधानसभा क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करने वाले दोनों निर्दलीय विधायक भाजपा में शामिल हो गए हैं। दल बदल कानून के तहत इन विधायकों को भाजपा में शामिल होने से पहले अपनी सदस्यता से त्याग पत्र देना चाहिए था। ऐसा न करने पर विधानसभा अध्यक्ष इनके खिलाफ कार्रवाई करते हुए इनकी सदस्यता रद्द करते हुए इन्हें तीन वर्ष तक विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य घोषित कर सकता है। ऐसा दल बदल कानून में प्रावधान है। ऐसा अध्यक्ष द्वारा स्वतः संज्ञान और किसी की याचिका पर दोनों रूपों में किया जा सकता है। कांग्रेस ने इस संबंध में याचिका दायर करने की भी बात की है, लेकिन भाजपा ने कांग्रेस के स्टैंड पर प्रतिक्रिया देते हुए ये कहा है कि कांग्रेस की मांग पर ये विधायक सदस्यता नहीं छोड़ेंगे। भाजपा की इस प्रतिक्रिया से पता चल जाता है कि नियमों कानूनों का कितना सम्मान ये पार्टी करती है और इसका चाल, चरित्र और चेहरा कहाँ दूसरों से भिन्न है, जिसका दावा किया जाता रहा है। इसके अतिरिक्त इसका दूसरा पक्ष ये रहा है कि देहरा से पूर्व मंत्री रविंदर रवि और जोगिंदर नगर से पूर्व मंत्री गुलाब सिंह ने चुनाव लड़ा था। वे धूमल के विश्वस्त माने जाते हैं। गुलाब सिंह तो ANURAGTHAKUR के ससुर हैं। धूमल को योजनाबद्ध तरीके से हराया गया था। ये सुरेश भारद्वाज और जगत प्रकाश नड्डा के बयानों से स्पष्ट हो चुका है। जंजैली प्रकरण में धूमल को ये बयान देने के कगार पर पहुंचा दिया गया था कि सरकार चाहे तो उनकी सीआईडी जांच करवा ले। इसके बाद मानव भारती विश्वविद्यालय प्रकरण में जिस तरह का बयान पूर्व मुख्यमंत्री शांता कुमार का राजेंद्र राणा के पत्रों पर आ गया था, उससे जयराम सरकार के रिश्ते धूमल के साथ और स्पष्ट हो जाते हैं। अब प्रधानमंत्री की यात्रा के दौरान जिस तरह से मंच पर नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में अनुराग का नाम तक नहीं लिया, उससे राजनीतिक रिश्तों का सच और स्पष्ट हो जाता है। केंद्रीय विश्वविद्यालय की जमीन को लेकर जसवां की एक जनसभा में अनुराग और जयराम के बीच हुआ संवाद भी इस सब की पुष्टि करता है। रविंदर रवि और होशियार सिंह में से जयराम ठाकुर और उनके मंत्री किसको अधिमान देते हैं, ये देहरा में महेंद्र सिंह ठाकुर की एक जनसभा में सामने आ ही चुका है। यही नहीं, जब किसी कार्यकर्ता ने प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग को लेकर शांता कुमार के नाम एक पत्र लिखा था, तब इस पत्र को लेकर रविंदर रवि के खिलाफ ही मामला दर्ज किया गया था। जब चुनाव हारने के बाद भी भाजपा विधायकों के बहुमत ने धूमल को मुख्यमंत्री बनाने की मांग की थी, तब कुटलैहड़ के विधायक वीरेंद्र कंवर ने धूमल के लिए अपनी सीट छोड़ने की पेशकश की थी।
अब इसी वीरेंद्र कंवर के खिलाफ भरी जनसभा में इसी विधायक ने अति अभद्र भाषा का प्रयोग किया था। एक तरह से ये भाषा पूरी सरकार के खिलाफ थी। वीरेंद्र कंवर ने इसे मुख्यमंत्री के समक्ष उठाने की बात की थी और तब मुख्यमंत्री ने एक बैठक में होशियार सिंह का अभिवादन तक अस्वीकार करके मामले को वहीं खत्म करने का प्रयास किया था। लेकिन अब जिस तरह से स्थानीय इकाइयों, संबंधित मंत्रियों, क्षेत्र के सांसद, मंत्री और पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल को विश्वास में लिए बिना इन निर्दलीय विधायकों को भाजपा में शामिल किया है, वो राजनीतिक भाषा में धूमल खेमे के लिए सीधी चुनौती हो जाती है। राजनीतिक विश्लेषकों के अनुसार आने वाले दिनों में धूमल और जयराम नड्डा दो खेमों में खुलकर वर्चस्व की लड़ाई लड़ी जाएगी, क्योंकि इस समय जयराम ठाकुर और जेपी नड्डा ने प्रेम कुमार धूमल खेमे को पूरी तरह से हाशिए पर धकेल दिया है। इसका असर 2024 में अनुराग के चुनाव पर भी पड़ेगा, क्योंकि यहीं से राज्यसभा सांसद डॉक्टर सिकंदर भी धूमल खेमे के लिए एक सरप्राइज ही रहा है। इस परिदृश्य में ये देखना दिलचस्प होगा कि कौन सा खेमा आगे क्या कदम चलता है।